नमस्कार दोस्तों, भारत स्वदेशी Voice YouTube channel पर आपका स्वागत है। हाल ही में दोस्तों हमारे देश में नए संसद भवन का निर्माण किया गया है। उसी अवसर पर हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने sengol को नई संसद भवन में स्थापित किया है। तो जानते हैं sengol आखिर क्या है और उसका इतिहास क्या है। sengol शब्द की उत्पत्ति जो है तमिल शब्द सेम्मई से हुई है, जिसका अर्थ होता है धार्मिकता। sengol राजदंड है। साथ ही sengol को न्याय और निष्पक्षता के प्रतीक के रूप में भी माना जाता है। sengol के ऊपर बहुत ही सुंदर आकृति बनी हुई है। साथ ही sengol के जो शीर्ष पर एक नंदी महाराज भी विराजमान है। sengol की जो लंबाई है वह 5 फीट तक है। जो sengol का भारी हिस्सा है वह सोने की परत उस पर चढ़ाई गई है। साथ ही जो sengol का मुख्य हिस्सा है वह चांदी से बना हुआ है। 1947 में जब हमारे देश भारत को अंग्रेजों से स्वतंत्रता मिली, तब सत्ता हस्तांतरण के रूप में जवाहरलाल नेहरू को sengol ही दिया गया था। sengol का जो इतिहास है वह चोल राजाओं से जुड़ा हुआ है। चोल राजाओं के समय जब सत्ता हस्तांतरित होती थी तब sengol को दिया जाता था। जो भी उत्तराधिकारी राजा होता था उसको sengol मिलता था। sengol जैसा कि आप जानते ही हैं, यह न्याय का और निष्पक्षता का प्रतीक है। माना जाता है कि sengol का प्रयोग गुप्त व मौर्य राजवंश में भी किया जाता था, परंतु जो sengol हमारी नई संसद में अभी के समय स्थापित किया गया है उसका इतिहास चोल वंश के राजाओं के समय का ही जाना जाता है, माना जाता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए दोस्तों आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हुई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को subscribe करें।